सदृश गोपिन प्रेम प्रकट कलयुग ही दिखायो। निरंकुश अति निडर रसिक यश रसना गयो। दुष्टन दोष विचार मृत्यु को उद्यम कियो। बारन बाको भयो गरल अमृत जो पियो। भक्ति निशान बजाय के काहू ते नाही लजी। लोक लाज कुल श्रृंखला तज मीरा गिरधर भजी। श्री राधे राधे। भक्तों, मंगलमय चरित्र जीव का कल्याण करता है। श्रवण मंगलम, श्रवण करने से ही जीव का मंगल होता है। वो चरित्र होते हैं भक्त और भगवंत के। गोपियों ने भी भागवत जी में गोपी गीत में इस बात को स्वीकार किया है कि प्रभु का चरित्र सुनने से, केवल श्रवण कर लेने से ही जीव का कल्याण हो जाता है। और भक्तों, प्रभु का चरित्र जब होगा तो साथ में भक्त का चरित्र होगा ही होगा। तो भक्त भगवंत चरित्र जीव का कल्याण करता है। आप कल श्रवण कर रहे थे कि मीरा जी का चरित्र जो था, जनता में इस तरह से लोग कहने सुनने लगे कि मीरा जी की कीर्ति फैल गई चारों तरफ। और जिनको भी धर्मी कहा जाता है, इससे नवाब भी आए हीरा का हार लेकर भेंट करने और मीरा जी का दर्शन करने। लेकिन ये बात राणा विक्रमादित्य ने जब सुना तो बहुत क्रुद्ध हुआ। भक्तों, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, यद्यप आप लोगों को पता होगा वो सब, लेकिन मैं उन सरल भक्तों के लिए ये बता रहा हूँ जिनके मन में थोड़ा सा संदेह होता है कि ये विक्रमादित्य कौन थे। किसी भक्त ने मुझसे पूछा, इसलिए बता रहा हूँ। जो मीरा जी को सताए थे वो विक्रमादित्य कौन थे? क्या वही थे जो राजा विक्रमादित्य प्रसिद्ध हुए? ऐसा किसी भक्त ने पूछा। तो मैं इसलिए बतला रहा हूँ कि वो विक्रमादित्य जिनके नाम से विक्रमी संवत चलता है, वो परम धर्मात्मा भारत के शासक थे।
बहुत भक्त थे वो। वो हुए दो हजार अठहत्तर साल पहले, जिनके नाम से विक्रमी संवत चलता है। और जिन विक्रमादित्य की बात मैं आपको आजकल सुना रहा हूँ मीरा जी के चरित्र में, इनका वास्तव में नाम तो विक्रमादित्य था, लेकिन इनको लोग कहते थे राणा विक्रम। और ये चित्तौड़ के राजा थे और ये कुल 500 साल पहले थे, अब से 500 साल पहले। तो ये धर्मात्मा नहीं थे जिनकी चर्चा आप सुन रहे हैं चित्तौड़ के राजा विक्रमादित्य की। वो धर्मात्मा नहीं थे, धर्मात्माओं को सताने वाले, संतों को, भक्तों को सताने वाले थे विक्रमादित्य। और इनको विक्रम ही ज़्यादा कहा जाता था, राणा विक्रम। और महाराज विक्रमादित्य जो भारत के शासक हुए 2000 साल पहले, वो तो संतों भक्तों के सेवक थे। उन्होंने तो संपूर्ण भारत के तीर्थों का जीर्णोद्धार किया था। अयोध्या जी, श्री वृंदावन धाम, ब्रजभूमि, अयोध्या धाम और सभी भारत के तीर्थों का जीर्णोद्धार किया था। और परम भक्त थे। देवी देवता, राजा सब लोग उनका दर्शन करने आते थे। और ये तो बहुत प्रसिद्ध बात है कि वो अपने सिंहासन पर जब बैठते थे तो साक्षात धर्म ही उनके मुख से बोलते थे, इसलिए उनका निर्णय बहुत सच्चा होता था। तो जो 2078 साल पहले विक्रमादित्य महाराज हुए, परम धर्मात्मा राजा, उनकी बात मैं आपको नहीं सुना रहा हूँ। मैं अभी आपको सुना रहा हूँ चित्तौड़ के राजा विक्रमादित्य की बात, जिनको राणा विक्रम कहा जाता था ज़्यादातर, जिन्होंने भोजराज के छोटे भाई के रूप में जन्म प्राप्त किया था और जिनकी सांसारिक दृष्टि से मीरा जी भाभी थी, लेकिन उन्होंने भक्ति को पहचाना नहीं और भक्तों के प्रति श्रद्धा भाव न होने से उन्होंने मीरा जी को भी बहुत सताया था। उन्होंने जब सुना राणा विक्रम ने कि नवाब आया था, हीरों का हार भेंट किया भाभी श्री को, तो ये खबर आकर के उदा ने दिया था। उदा ने पूछा कि आपने सुना नहीं है क्या? तो बताया पूरा। तो राणा बोला कि उसने मेरी खानदान के अर्थात सिसोदियों की नाक कटवा दी।
अब क्या करें? उदा ने बताया कि सारंगपुर का नवाब आया था, मंदिर में बैठकर उसने मीरा जी के भजन सुने, बातचीत की, हीरों की एक कंठी भेंट की है। अब वो राणा नासमझी के कारण इसको अमंगल मान रहा था, मीरा जी के भजन गाने और किसी के आकर दर्शन करने को। वो तो बोला कि मैं मुंह दिखाने लायक भी अब नहीं रहा किसी को, मेरे खानदान की इज्जत खत्म हो गई। महाराज, उस मूर्ख ने तो यहाँ तक कह दिया कि मैंने कौन से पाप किए थे जो ये आकर के यहाँ मेरी भाभी बनी है। अब आप समझिए बुद्धि का कितना पतन हो चुका था। नहीं तो वो भाव विभोर होकर रोता कि मेरे कितने बड़े भाग्य हैं कि इतनी बड़ी संत मेरे घर में आई। लेकिन ये नहीं था, वो नास्तिक था और भक्त द्रोही था, इसलिए उसके मन में बहुत बुरे बुरे विचार आए मीरा जी को सताने के लिए। और कई लोगों ने तो धीरे से कह भी दिया कि आपका प्रबंध ढीला था महाराज, नहीं तो शत्रु आपके घर में आया और नवाब, और आपको खबर नहीं लगी, आपने कुछ किया भी नहीं। लोगों का संकेत था कि मीरा जी का क्या दोष है, आपको ये सब काम देखना चाहिए, आप तो राजा हैं। मीरा जी के यहाँ तो जो भी आएगा वो सबको बराबर मानती हैं, भक्त हैं वो भगवान की। तो ऊदा ने भी ये कहा था कि भाई तुम तो राजा हो, तुमको देखना चाहिए था कि कौन आ रहा है, तुम्हारे सैनिकों को देखना चाहिए। तो महाराज अब उनको तो जो धर्मात्मा सलाहकार थे वो सब थे नहीं, हटा दिया था सबको। वो बकबक करता रहा कि इसको भाभी को चाहिए था हीरे मोती तो मुझसे कहती, मैं नहीं देता क्या, मेरी इज्जत खत्म कर दिया, मुसलमान आए हमारे महल में। और भक्तों, मीरा जी ने मुसलमान के रूप में नहीं देखा था, नवाब को भक्त के रूप में देखा था, श्रद्धावान के रूप में देखा था। और वास्तव में जो भगवान का भक्त हो उसकी जाति नहीं देखनी चाहिए।
जाति को देखने का मतलब कि आपने भक्ति से ज़्यादा ऊंची जाति को मान लिया, लेकिन भक्ति सर्व सर्वोपरि होती है। इसलिए भक्ति की सीमा के अंदर जा करके जाति मजहब ये सब खत्म हो जाते हैं। राणा ने अपने कुछ दीवान जो उसके समझ में अच्छे थे उनसे सलाह ली कि मैं इसको कैसे दंडित करूं मीरा को। राजवैद्य को बुलाया और एक दयाराम पंडा था, उससे सलाह लिया। उसको सोने के कटोरे में जगन्नाथ जी का चरणामृत है ऐसा बोल करके महाराज जहर भेजा था, विष भेजा था सोने के कटोरे में, जो विष का प्याला कहा गया। राजवैद्य को कहा था विष ऐसा होना चाहिए कि एक दो बूंद में ही मनुष्य का अंत हो जाए, और ऐसा भयंकर विष उस राजवैद्य ने तैयार किया था। और दयाराम पंडा के साथ सोने के कटोरे में जगन्नाथ जी का चरणामृत है ऐसा बोल करके भेजा मीरा जी के पास। और दयाराम के पीछे पीछे, उस दयाराम पंडा था उसके पीछे पीछे ऊदाबाई, जिसको उदय कुमार बाईसा कहा जाता था, वो भी गई और मीरा के प्रभु के आगे भोग रखा। वास्तविकता ये थी कि मीरा जी उस समय भगवान को भोग अर्पण कर रही थी, तो जो पंडा था दयाराम, उसने ले जाकर कटोरा सम्मुख रख दिया भगवान के सम्मुख और कहा ये जगन्नाथ जी का चरणामृत है, आप अपने भोग के साथ निवेदन करो अपने भगवान को। लेकिन बोलते बोलते उसकी जबान लड़खड़ा गई डर के कारण कि हम, हम तो जहर दे रहे हैं इनको और ये बहुत गलत हो रहा है। मन में उसके हो रहा था बहुत गलत हो रहा है, लेकिन राजा का चाटुकार था, इसलिए अपने स्वार्थ में अपने कर्तव्य को भूल गया था। और मीरा जी ने कटोरा हाथ में ले लिया और ये कहा कि प्रभु जगन्नाथ भगवान का चरणामृत आया मेरे पास, चरणामृत भिजवाया राणा ने। राणा को तो बहुत सुमति उत्पन्न हुई प्रभु। तो उस पंडा से पूछा मीरा जी ने कि कौन आया जगन्नाथपुरी से? तो पंडा ने कहा मैं नहीं जानता सरकार, कोई पंडा या यात्री आए होंगे।
और मीरा जी ने तंबूरा उठाया, तारों पर उंगली फेरते हुए मीरा माता ने आंखें बंद कर ली और पहले भगवान को निवेदन किया है अपनी प्रार्थना। तुमको शरणागत की लाज, भांति भांति के चीर चुराए, भांति भांति के चीर पुराए, पांचाली के काज, तुमको शरणागत की लाज। प्रतिज्ञा तोड़ी भीष्म के, प्रतिज्ञा तोड़ी भीष्म के आगे, चक्रधर यदुराज। मीरा के प्रभु गिरिधर नागर, दीन बंधु महाराज। और महाराज जो ये जहर का प्याला आया था, ये मीरा जी के हाथ में उनकी सहेलियां दासियां देख रही थी, चंपा गोमतिया दासियां दे, देख रही थी, और जो चार दासियां मीरा जी की हानि के लिए रखी गई थी वो देख रही थी और घबरा रही थी कि स्वामी जी क्या कर रहे हैं, हाथ में ले लिया जहर का प्याला, और उनकी आंखों में आंसू आ गए महाराज। और वो हम कहने लगे कि महाराज इन देवी को क्यों सता रहे हैं, क्या चाहते हैं इनसे। भजन गा कर करके भाव विभोर मीरा ने फिर आंखें खोल करके दोनों हाथ से कटोरा संभाल कर उठाया है और हल्की सी मुस्कान के साथ कि प्रभु आपका चरणामृत मुख से लगाया। और ऊदा देख रही थी, और ऊदा के भाभी थी मीरा जी, तो उसने देखा कि भाभी का वो शांत स्वरूप, निश्चल मुस्कुराहट, प्रेमपूर्ण नेत्र और भगवान का अथाह विश्वास। तो उसके मन में आया कि भाभी नहीं जानती कि आज राजा उनके ऊपर कितने रुष्ट हैं कि जहर का प्याला भेजा है। और जो एक दासी मर चुकी थी जहर पीने के कारण, मिथुला, उसकी भी मीरा जी को याद नहीं, और ये खुद ये जहर पीने जा रही हैं। और ऊदा के मन में आ रहा था, जो ननद थी, कि मैं भी राणा की हाँ में हाँ करके उसका साथ दे रही हूँ, मुझको ये भाभी के मारने पर क्या मिल जाएगा, पाप ही तो होगा, मुझको भी पाप लगेगा।
और यदि नहीं मरी तो भगवान का कोप उतरेगा। और पता नहीं उन्हें पिछले जन्म में क्या किया है कि पति की न सेवा मिली, न माँ बनने का सौभाग्य मिला, और मैं आज की बड़ा भारी पाप करने जा रही हूँ। ये सोच सोच करके ऊदा घबरा उठी महाराज। ऊदा को लगा कि उसने जीवन भर पाप ही पाप किया है, आज मीरा जैसी भाभी को मैं मार कर और पाप बढ़ाने जा रही हूँ। फिर मन में आया कि अभी तो कुछ नहीं बिगड़ा है, चेत जा उदा और कर ले प्रायश्चित, मानव जन्म बीता जरा बिगाड़ मत, और बाद में करेगी ही क्या, इसलिए सावधान हो जा। ऐसी बातें उसके मन में आने लगी। तो ऊदा चीख पड़ी, ज्यों उठाया मुंह के पास लगाया, मीरा जी ने जहर का कटोरा सोने का जब वो लगाया अपने मुख के पास पीने के लिए, तो ऊदा चीख पड़ी, भाभी मारा, भाभी रुक जाइए। मीरा ने तो खोलकर पूछा क्या बात है? बोली ये विष है भाभी, आए विष है, आप मत आरोगो। हाथ पकड़ लिया ऊदा ने। स्वयं ही मारने के लिए आई थी, लेकिन अब उसका, उसके अंतरात्मा उसको धिक्कार रही थी। वो चिल्ला पड़ी, अब विष है, आप मत पियो इसको, राणा ने विष भेजा तुम्हारे लिए। महाराज मीरा जी तो हंस करके बोली, आप जागते हुए भी सपना देखती हैं, ये तो श्री जी महाराज ने, राणा जी ने जगन्नाथ भगवान का चरणामृत भेजा है। पंडा जी सामने खड़े हैं, चरणामृत लेकर के आए हैं। क्या हो गया है उदा आपको? उदा ने कहा आप मान जाओ मेरी बात, ये जहर मत पियो। मीरा जी ने कहा ये कैसे हो कि मैं चरणामृत भगवान का नहीं पीऊं? अरे मेरे प्रभु का चरणामृत आया है जगन्नाथपुरी से, मैं भला क्यों नहीं पीऊंगी? भक्तों मीरा जी ने कहा यदि जहर भी हो तो हम तो ठाकुर जी को अर्पण कर दिए हैं, अब अब ये उनका प्रसाद है, अब मैं इसको नहीं तिरस्कृत कर सकती हूँ, मुझे पीना है, अब तो भगवान का भोग है।
और कटोरा उठाया, होठ से लगा करके पलक झपकते ही मीरा जी संपूर्ण विष को जो प्याला भरा हुआ था पी गई। और कटोरा सम्मुख पंडा जी के तरफ सरका करके कहा, लीजिए आप कटोरा, पधारिए। पंडा जी ने कब कांपते कांपते हाथों से कटोरा उठाया, डगमगाते पर्दों से चले और डगमगाते डगमगाते उनके पद पड़ रहे थे, चरण डगमगा रहे थे। मीरा जी ने देखा कि ये तो डरता डरता जा रहा है और मीरा जी ने फिर एक तारा उठाया और बोली, चंपा घुंघरू ले आ, आज तो प्रभु के सम्मुख नाचूंगी मैं। तो महाराज घुंघरू बांध करके मीरा ने नाचना शुरू किया। पग घुंघरू बांध मीरा नाचे रे, मैं तो मेरे सांवरिया की आप ही हो गई दासी रे। लोग कहें मीरा भई बावरी, न्यात कहें कुल नासे रे। बिसरो प्यालो राणा जी भेजो, पीवत मीरा हांसी रे। मीरा के प्रभु गिरिधर नागर, सहज मिला अविनाशी रे। पग घुंघरू बांधु मीरा नाचे रे। मीरा जी गा रही हैं अब कह रहे हैं विष का प्याला राणा ने भेजा, लेकिन मैंने तो भगवान का चरणामृत मान के पिया। और दासियों की आंखों से आंसू गिर रही थी। ऊदा चकित होकर देख रही कि अब अब भाभी लगता है वो गिर जाएगी, अब बचेगी नहीं। लेकिन मीरा जी गाए जा रहे हैं, उनके ऊपर कोई जहर का असर ही नहीं हो रहा। और वो तो प्रेम विभोर हैं। और ऊदा घबरा करके वहां से चली कि इनके ऊपर तो कुछ हुआ ही नहीं। तो दासियां चिपक गई हैं सब मीरा जी से कि आपको कुछ हो तो नहीं रहा, तो जहर पी था आपने जो पी लिया। मीरा जी हंस पड़ी, बोली जहर मैंने कब पिया, तो चरणामृत था, मैंने चरणामृत पिया, मैंने जहर नहीं पिया। भगवान पर विश्वास रखो, भगवान का चरणामृत था। अरे प्रहलाद जी को तो जहर पिलाया गया, सांप से डसवाया गया, हाथी से कुछ लुआया गया, कुछ नहीं हुआ था। तो मैं तो उन्हीं ठाकुर जी की सेविका हूँ, मुझे कैसे कुछ हो जाएगा।
और महाराज दयाराम पंडा पहुंचा है, पीछे ऊदा पहुंची हैं राणा के पास। राणा ने पूछा दयाराम पंडा से कि क्या मीरा ने जहर पी लिया? उसने कहा हाँ महाराज, पी लिया उन्होंने। तो तो क्या हुआ? बोले कुछ भी नहीं हुआ। और उस समय ऊदा भी पहुंची तो बोली कि जब जहर पिया भाभी ने तो उन्हें तो कुछ नहीं हुआ, मेरा सारा शरीर कांपने लगा डर के कारण। और मेड़त के मेड़तिया जो राठौड़ हैं, यदि वो होंगे कहीं, मुझे मैं देख नहीं पाई, तो वो तो मुझको छोड़ेंगे नहीं, अब काट डालेंगे मुझको, क्योंकि मैंने मीरा जी को मार दिया। किंतु भैया मीरा के ऊपर जहर कुछ भी काम नहीं किया, वो तो जहर का कटोरा पी गई और नाच रही, गा रही, और पग घुघरू बांधी मीरा नाची रही, ऐसे गा रही, और नूपुर बांधा है चरणों में और खूब नाच रही, खूब नाच रही। उनके ऊपर जहर का कोई असर नहीं हुआ। लेकिन राणा बोले कि तुम अभी घड़ी भर में सुन लोगी कि वो मर चुकी है। अरे ऐसे थोड़े होता है कि जहर का कोई असर नहीं हो, निश्चित ही वो जहर से खत्म हो जाएगी, बचेगी नहीं। थोड़ा सा अभी असर पूरा नहीं होगा, अब अभी आगे असर जहर का हो जाएगा। राणा ऐसा बोल रहा था विक्रम। राणा ने पूछा, उदा तुम ठीक से बताती क्यों नहीं, कैसे कैसे हुआ है? उदा ने कहा, मैं क्या बताऊं, मैं भी दयाराम पंडा के साथ तमाशा देखने गई थी। चरणामृत के नाम को सुनकर के प्रसन्न हो गई हूँ। उन्होंने एक भजन गाया और प्याले को उठाकर होठों से लगा लिया। ये देख करके मुझसे रहा नहीं गया तो मैं जाकर उनको रोकने लगी कि ये जहर है, मत पियो, लेकिन उन्होंने सहज ही पी लिया और उनके चेहरे पर कोई शिकन नहीं हुई, कोई दुख नहीं हुआ। और उन्होंने तो घुंघरू बांधा पाँव में और नृत्य करने लगी और गा रही थी, नृत्य कर रही थी। ऊदा ने अपनी सलाह दी, राणा को, कहा भैया हम लोगों को अभी नहीं सताना चाहिए मीरा को, क्योंकि वो भक्त हैं भगवान की। अब भक्तों ऊदा के जीवन में परिवर्तन आना शुरू हो गया। उसने कहा मैंने अपनी आंखों से देख लिया कि इतना विष पीने के बाद भी मीरा के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ा, वो तो भगवान की भक्ति में नृत्य कर रही है। तो डांटा है राणा ने अपनी बहन को कि तू भी उस जादूगरनी के जाल में आ गई। अरे वैद्य ने कुछ न कुछ गड़बड़ किया है, यदि वो जहर होता तो मर क्यों नहीं जाती वो, वैद्य जी को बुलाओ। और महाराज वैद्य को बुलाया, डांटा कि तूने झूठ क्यों बोला हमसे, वो जहर नहीं था क्या जो भेजा था? तो महाराज उसने डांट कर राणा ने कहा कि तू तो कह रहा था हाथी को पिलाने तो हाथी मर जाएगा, यहाँ तो ये एक मामूली सी स्त्री ऐसा बोला। भक्त मामूली नहीं थी मीरा जी, लेकिन उसने ऐसा बोला कि नहीं मरी। तो वैद्य जी तो उपस्थित हुए, घबराए हुए थे। डांट कर राणा कह रहा था कि तुम तो कहते थे हाथी भी मर जाएगा, ये तो मीरा ही जिंदा है, वही नहीं मरी। तो उसमें दो बूंद बचा हुआ था भक्तों। राणा इतना क्रुद्ध था, उसने देखा है दो बूंद तो कहा कि बता वैद्य, क्या इससे कोई मर सकता है? तो वैद्य ने कहा कि दो बूंद से भी एक मनुष्य मर सकता है, ये साधारण नहीं है। भक्तों उसके आगे क्या होता है आपको मैं कल सुनाऊंगा। भगवान रक्षा कर रहे थे मीरा जी की, इसलिए मीरा जी को कोई नहीं मार सकता था। आज यहीं प्रणाम करके विराम दे रहा हूँ कथा को। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।